Hello friends, welcome you all again to the next lecture of C programming, जहां पर हम आज बात करने वाले हैं हमारे प्रीवियस लेक्चर का ही कंटिन्यूशन है कंडीशनल स्टेटमेंट। जो हमारा टॉपिक चल रहा था कंडीशनल स्टेटमेंट, जहां पर हमने लास्ट टाइम बात की थी सिंपल इफ स्टेटमेंट को लेके, इफ एल्स को लेके कॉन्सेप्ट हमने देखा था। ओके, सिंपल इफ का क्या यूज है, मिसप्लेस एल्स की एरर क्या होती है, what is misplace else error, ये हम लोगों ने बात की थी। ओके, अब हम आते हैं यहाँ पे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में multiple if else. What is the meaning of multiple if else, multiple if else statement क्या है, where we use multiple if else statement. Okay, तो अब आप देखो, इफ यू रिमेंबर, हमने लास्ट टाइम सिंपल इफ को लेके एक प्रोग्राम पढ़ा था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि the time complexity of this program is very high, है ना। मल्टीपल इफ एल्स का क्या मतलब है, जब आप if else if else multiple time use कर रहे हैं, नाम से ही समझ में आ रहा है मल्टीपल इफ एल्स। ओके, तो आप देखो सेम वही प्रोग्राम जो हमने लास्ट टाइम बनाया था, वही मैं अगर मल्टीपल इफ एल्स से बनाता हूं। सबसे पहले आपको हेडर फाइल इंक्लूड करना है, मैं डैश कर दूंगा तो आप भी डैश कर दोगे, है ना। S T D I O dot H hash include conio dot H. Okay, एक प्रोग्राम हमने बनाया था कि एक नंबर जो है उसका वर्ड फॉर्मेट प्रिंट करना है, उसी को देखते हैं एक बार, और फिर कुछ और भी प्रोग्राम हम देखेंगे मल्टीपल इफ एल्स को लेके। लेकिन उस प्रोग्राम में जब हमने बनाया था, जिसका कॉन्सेप्ट ये था, C L R S C R print F enter a number, ठीक है, जो हमने स्कैन किया एन में scan F percentage D comma ampersand of N. अब ये मेरे पास एन में एक नंबर है जिसका मुझे वर्ड फॉर्मेट प्रिंट करना है ना, वन है तो वन, टी टू है तो टी डब्ल्यू ओ, थ्री है तो three, T H R double E. अब आप देखो इसका लॉजिक क्या है, मल्टीपल इफ एल्स से आपको समझ में आया, मल्टीपल इफ एल्स आप समझ रहे हैं, this is what multiple if else, if else then again if then else then again if then else, ये कहलाता है मल्टीपल इफ एल्स स्टेटमेंट। कि जब हमारे प्रोग्राम में कंडीशन ज़्यादा है, ठीक है, एक कंडीशन है उसके ट्रू होने पर, सॉरी उसके फॉल्स होने पर अनदर कंडीशन चेक करना है, फिर उसके फॉल्स होने पर अनदर कंडीशन चेक करना है। मतलब nested if is a different thing और multiple if else is a different thing, दोनों में ध्यान से सुनना। मल्टीपल इफ एल्स का मतलब ये होता है अगर कंडीशन ट्रू है then code execution is end, लेकिन अगर कंडीशन फॉल्स है then again check the next condition. अगर ट्रू है कोड एंड, अगर कंडीशन फॉल्स है then again check the next condition. That is what, जब कंडीशंस मल्टीपल होती हैं कि एक ट्रू नहीं है एल्स, ठीक है सेकंड को चेक करो, वो भी ट्रू नहीं है ओके थर्ड को चेक करो, और ये समझना नेस्टेड इफ का मतलब क्या है? नेस्टेड इफ का मतलब है पहली ट्रू है, सेकंड को चेक करो, ये ट्रू है इसको चेक करो, ये ट्रू है इसको चेक करो। मतलब जब कंडीशन के ट्रू होने पर नेक्स्ट कंडीशन चेक करना होती है तो वहां पर हम नेस्टेड इफ यूज करते हैं, लेकिन जब कंडीशन के फॉल्स होने पर नेक्स्ट कंडीशन ट्रू करनी होती है तो वहां मल्टीपल इफ एल्स को यूज करते हैं। कॉन्सेप्ट दोनों में समझना। जब अब ठीक है, जैसे देखो आप, मैं आपको ज़्यादा बोलने की बजाय अपन इसको प्रैक्टिकली देख लेते हैं तो चीज़ें ज़्यादा बेटरली समझ में आएंगी आपको। देखो आप, यदि मान लो मैंने आपसे बोला print the word format between one to five, ठीक है, वन टू फाइव के नंबर का वर्ड फॉर्मेट प्रिंट करना है, ठीक है, वर्ड फॉर्मेट प्रोग्राम है ये, ठीक, वन टू फाइव के लिए, ओके। अब हमने क्या बोला, अगर इनकी वैल्यू वन है प्रिंट, प्रिंट एफ वन, अगर इनकी वैल्यू वन है प्रिंट एफ वन। अब याद है पिछले लेक्चर में आप में से अगर कोई डायरेक्टली इस वीडियो को देख रहा है तो मेरा एक सजेशन है कि पहले इसके प्रीवियस वाले वीडियो को आप देख लें, तो thing would be more easier for you, आपके लिए चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी, क्योंकि वहां पर मैंने सिंपल इफ का कॉन्सेप्ट बताया था, जहां पर हमने सेम प्रोग्राम बनाया था और ड्रॉबैक ये देखा था कि अगर कंडीशन ट्रू भी हो रही है तब भी वो बाकी के कंडीशंस को भी चेक कर रहा है। लेकिन अब आप देखो यहाँ पे हमने क्या बोला, अगर इनकी वैल्यू वन है प्रिंट एफ वन, एल्स, एल्स अगर वन नहीं है तो इस एल्स में फिर से लिखा if n equals to equals to two print F T W, ठीक है, else if n equals to equals to three print F T H R double E, ठीक है, कॉन्सेप्ट समझना। Else if n equals to equals to four print F F O U R, okay, else if n equals to equals to five print F F I V, और इसके एल्स में मैंने डायरेक्टली लिख दिया print F invalid number, invalid number and get C H. See the execution. ये है मल्टीपल इफ एल्स का कॉन्सेप्ट कि जहां पर हमने हर एक एल्स पर एक इफ लिखा हुआ है और ये इफ तब एग्जीक्यूट होगा जब प्रोग्राम एल्स में आएगा। तो एक कॉन्सेप्ट जो हमने लास्ट टाइम पढ़ा था that is what ladder if, जिसमें कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है वो तो हर इफ को चेक कर रहा है, और एक ये है मल्टीपल If Else Statement. अब ये मल्टीपल If Else Statement किस तरीके से कोड एग्जीक्यूशन कर रहा है देखो आप। अगर सपोज मैंने एन की वैल्यू दी टू, है ना, when I execute this program, अगर मैंने एन की वैल्यू दी है टू, तो इसने फर्स्ट कंडीशन चेक की, क्या एन की वैल्यू वन है, फॉल्स। एल्स क्या एन की वैल्यू टू है, यस इट इज ट्रू। अगर ये ट्रू है तो अब आपका program will not execute any of this condition, क्योंकि यहां पर आप देखना अगर ये ट्रू है तो अगला इफ एल्स में लिखा हुआ है, अगर ये एल्स में जाएगा ही नहीं तो इफ को चेक करेगा ही नहीं।
समझ में आई बात? अगर एन की वैल्यू टू है तो if n equals to equals to two that is true true पर इसने क्या प्रिंट कर दिया? टी डब्ल्यू ओ और यहाँ से प्रोग्राम इस एल्स को चेक नहीं करेगा। ये इफ़ चेक नहीं हुआ तो इसके एल्स में भी नहीं गया, क्योंकि हर इफ़ किसी न किसी एल्स में लिखा हुआ है राइट तो प्रोग्राम सीधे यहाँ से गेट सी एच पे आएगा and terminate best time complexity reduce हो रही है यहाँ पे, ध्यान देना ओके तो बेटर ऑप्शन क्या है, जब आपके पास कंडीशन एक से ज़्यादा है तो rather than you should go for if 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 आप बेटर है किसको यूज़ करो? If else if else if else अब समझने वाली बात यह है, आप देखो क्या किया उसने, फिर से एक बार ध्यान देना, यदि एन की वैल्यू थ्री है, जो मैंने लाइन बोली थी कि if else को कब यूज़ करते हैं, जब आपको हर एक फॉल्स कंडीशन पे अगली कंडीशन चेक करना है, ठीक है? और नेस्टेड इफ़ अभी जो इसके बाद देखने वाले हैं, उसका यूज़ है, अगर कंडीशन ट्रू है, फिर नेक्स्ट कंडीशन चेक करना है। यहाँ फॉल्स की बात हो रही है तो आप देखो, अगर एन की वैल्यू थ्री है, क्या एन की वैल्यू वन है? False it is false again else में आके फिर ये अगली कंडीशन चेक करेगा, क्या इनकी वैल्यू टू है? अगेन it is false फिर ये अगली कंडीशन चेक करेगा, क्या इनकी वैल्यू थ्री है? Yes three program stop that is what multiple if else concept कि जब हर फॉल्स पर एक नई कंडीशन चेक करना है। Got my point so this is what multiple if else का ठीक यूज़ है। और अब ऐसे कई प्रोग्राम अभी हम आगे बनाएँगे don't worry about that पहले आप केवल कॉन्सेप्ट को समझो। केवल केवल कॉन्सेप्ट को देखो आप कि how the multiple if else is execute in C की कैसे हम सी में मल्टीपल If Else statement को एग्जीक्यूट करेंगे। राइट इसी का एक और प्रोग्राम देखो आप मतलब जहाँ पर हम मल्टीपल If Else को यूज़ करेंगे, लेकिन छोटा सा प्रोग्राम है। ये समझ में आया? I hope you can understand suppose यदि मैंने आपसे बोला कि यूज़र से हमें कैरेक्टर स्कैन करना है और ये चेक करना है वो वॉवेल है या नहीं है, बट इस प्रोग्राम को देखो मल्टीपल तरीके से बनाया जा सकता है। मैं डे वन से जब से सी आपको पढ़ा रहा हूँ, एक बात बोल रहा हूँ, कभी भी लॉजिक रटने की कोशिश मत करना, लॉजिक रटे नहीं जाते हैं। एक स्टेटमेंट कभी इंटरव्यू में नहीं बोलना चाहिए। जैसे इंटरव्यू ने अगर कोई क्वेश्चन पूछा कि अच्छा इस प्रोग्राम का लॉजिक बताओ, तो बच्चे क्या बोलते हैं पता है, अरे सर वो याद था मैं लॉजिक भूल गया। अरे भूल गया, आपने रटा था क्या जो भूल गए? लॉजिक रटे थोड़ी जाते हैं, प्रोग्राम आपके सामने है, सोचो और बनाओ। एक क्वेश्चन आपके सामने है, एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपके सामने है, वही तो प्रोग्रामर होता है। तो एक प्रोग्राम बनाने का कोई एक लॉजिक नहीं होता है। तो ये प्रोग्राम जो है वॉवेल वाला प्रोग्राम भी दस तरीके से बनता है, लेकिन मैं अभी जिस टॉपिक पे हूं आपको उस टॉपिक से रिलेटेड बात कर रहा हूं, ठीक है। तो यदि मान लो हमने बोला मल्टीपल If Else को हम बात कर रहे हैं, यदि मान लो मैंने बोला कैरेक्टर सी एच, यूजर से हमने कैरेक्टर स्कैन किया, ठीक, क्या मैसेज दिया, print F enter enter a character.
enter a character. ये हमने यूजर से स्कैन किया सी एच में। याद है हमने कैरेक्टर स्कैन करने के मल्टीपल तरीके पढ़े हैं, जिसमें से मैं यूज कर रहा हूँ get C H E, get C H E, this is what how to enter the character. अब अगर आपने कैरेक्टर एंटर किया तो आपके पास सी एच में कैरेक्टर है। अब मुझे ये प्रोग्राम चेक करना है वॉवेल है या नहीं, whether this character is vowel और नॉट। ओके, तो <clears throat> इसका सबसे बेस्ट तरीका क्या है, आप देखो, आप एक ही साथ सारी कंडीशन भी चेक कर लो, लेकिन मैं लोअर अपर के लिए अलग-अलग बात कर रहा हूं क्योंकि सी केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। तो आप देखो अभी मैंने क्या किया, मैंने लिखा if C H equals to equals to A, vowel कौन से होते हैं, ए ई आई ओ यू, ये वॉवेल कैरेक्टर है, है ना। हमने क्या चेक किया, C H equals to equals to A या ओके, चलो एक और लॉजिक देखो आप यहाँ पे, चलो ठीक है पहले इसको बनाते हैं फिर अपन आगे बात करते हैं और कंफ्यूज हो जाओगे आप। C H equals to equals to E, A है ई है, C H equals to equals to I, है ना। सिंगल कोट क्यों लगा रहा हूं, बिकॉज इट्स अ कैरेक्टर। और, और C H equals to equals to O और C H equals to equals to U. हमने क्या किया, पांच कंडीशन चेक की, ए ई आई ओ यू। अगर आपका कैरेक्टर ए है या ई है या आई है या ओ है या यू है, this is vowel character. Okay, अगर इनमें से एक भी कंडीशन ट्रू है सो हमने क्या लिख दिया यहाँ पे, print F vowel, print F vowel, ठीक। लेकिन इसके एल्स में अगर मैंने डायरेक्टली ऐसे लिख दिया प्रिंट एफ वॉवेल नहीं है तो क्या होगा, कंसोनेंट। अरे हिंदी में बोलते हैं ना, स्वर नहीं तो व्यंजन, वॉवेल नहीं तो कंसोनेंट, राइट। तो यदि अब मान लो मैंने कैरेक्टर यूजर से लिया आई, मैसेज आया एंटर अ कैरेक्टर, हमने यूजर से कैरेक्टर रीड किया आई, मतलब कंसोल स्क्रीन पे मैंने दिया आई, क्या ये ए है, और, और का मतलब क्या होता है पढ़ा है ना हमने, जहां ट्रू होगा उसके आगे एग्जीक्यूशन नहीं करेगा। याद है मैंने शॉर्ट सर्किट ऑपरेटर का कॉन्सेप्ट बताया था। तो यदि ए सी एच की वैल्यू ए है फॉल्स, ई है फॉल्स, आई है ट्रू, वॉवेल प्रिंट किया बाहर आ गया, तो बिल्कुल सही बताया आई इज अ वॉवेल। यदि मैं एंटर करता हूं सपोज ए, बिल्कुल ए इज अ वॉवेल, लेकिन अगर मैंने एंटर किया कैपिटल ई, अगर मैंने एंटर किया कैपिटल ई, ठीक है, तो अब देखो आप, अगर कैपिटल ई है तो क्या लगता है आपको आउटपुट आएगा vowel? No, you will get the output consonant, because C is a case sensitive language. For C there is a difference between upper and lower letter. तो अब अगर मुझे अपर के लिए भी प्रोग्राम बनाना है तो एक तरीका तो ये है कि आप यहाँ पे पाँच और और लगा दो कैपिटल के लिए। अरे जैसे ये पाँच स्मॉल के लिए और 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 लगाए हैं, ऐसे ही पाँच और आप कैपिटल के लिए लगा दो। या फिर मैं ये कर सकता हूँ कि मैं इस एल्स के बाद फिर से एक इफ़ लिखता हूँ, अगेन if, मतलब ये ट्रू नहीं है तो एल्स फिर से चेक करें, C H equals to equals to A या C H equals to equals to E और C H equals to equals to O और C H equals to equals to U और C H equals to equals to I. ठीक है, सीक्वेंस आप आगे पीछे कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं है। ओके, अब ये लोअर केस के लिए वॉवेल चेकिंग, ये अपर केस के लिए वॉवेल चेकिंग। और अब अगर ये वॉवेल है एल्स, वो अरे कैपिटल में नहीं, स्मॉल में नहीं है तो कैपिटल में चेक किया, यहाँ भी मैंने क्या लिख दिया, प्रिंट एफ वॉवेल, और इसके एल्स में हमने लिखा प्रिंट एफ कंसोनेंट, कंसोनेंट, इसके एल्स में लिखा हमने प्रिंट एफ कंसोनेंट। समझना ध्यान से। अब क्या हुआ देखो आप, अब अगर मैं कैपिटल ई देता हूं सपोज, ये एक भी कंडीशन ट्रू नहीं है, प्रोग्राम एल्स में आया ए ई, ये ई ट्रू है, इट प्रिंट्स वॉवेल। अगर मान लो मैंने दे दिया एन, तो एन ना इसमें है ना इसमें है, अब ये एल्स में जाके क्या प्रिंट करेगा, consonant. So this is again the concept of multiple if else statement, कि जहाँ एल्स के बाद हमने फिर इफ़ लिखा हुआ है। क्लियर है? I hope you guys can understand this concept. समझ में आ रहा है आपको किस तरीके से हम कोड एग्जीक्यूशन कर रहे हैं मल्टीपल इफ एल्स का। और ऐसे बहुत से प्रोग्राम है जो अभी हम आगे भी मल्टीपल इफ एल्स बनाएँगे। अभी एक पूरी मार्कशीट जनरेशन का कोड हम मल्टीपल इफ एल्स से लिखने वाले हैं। ठीक है, so I hope you guys can understand this. समझ में आया होगा आपको कि how you can use multiple if else statement in C, कि कैसे सी में हम मल्टीपल इफ एल्स को लेके कोड लिखेंगे। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए, तो that maximum people get benefited. तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ऐसे ही मुस्कुराते रहिए और फटाफट बेल आइकॉन बटन पे क्लिक कर दीजिए अगर आपने अभी तक भी नहीं किया है तो। ठीक है, तो देखते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you.